भारत भ्रमण पर मैसूर के श्रवण कुमार स्कूटर पर मां के साथ पहुंचे Patna. सड़क पर इन पर टिकी लोगों की नजर। आज के दौर में बच्चे अपने बूढ़े माँ बाप को वृद्धाश्रम छोड़ देते हैं। हमें ऐसे कई उदाहरण देखने को मिल जाते हैं, लेकिन बहुत कम बच्चे हैं जो अपने माता पिता के सपनों को पूरा करने के लिए जी जान लगा देते हैं। इन्हीं में से एक है कर्नाटक और मैसूर निवासी दक्षिणामूर्ति कृष्ण कुमार, जो कि मां के सपने को पूरा करने के लिए अपनी तिहत्तर वर्षीय बुजुर्ग मां चौदारथना अम्बा को लेकर भारत भ्रमण पर निकले हैं। अब तक वो अपने पुराने स्कूटर से मां के साथ कई हजार किलोमीटर से ज्यादा का सफर कर चुके हैं। इस समय वो Patna पहुंचे हैं। दक्षिणामूर्ति अपनी मां चौदारथना के साथ हेलमेट पहनकर अपने पुराने स्कूटर से Patna पहुंचे तो सड़क पर लोगों की नजर इन पर टिक गई। वो अपनी मां के साथ भारत भ्रमण पर हैं। 2018 से ही भारत भ्रमण पर हैं दक्षिणामूर्ति। दक्षिणामूर्ति ने शादी नहीं की। दक्षिणामूर्ति का कहना है कि घर के अलावा मां ने दुनिया नहीं देखी थी। एक दिन उन्होंने कहा कि उन्हें भारत भ्रमण करना है। मां की इच्छा पूरी करने के लिए दक्षिणामूर्ति ने अपनी नौकरी छोड़ दी और अपनी पुरानी स्कूटर लेकर मां संग भारत भ्रमण पर निकल पड़े। 2018 से भारत भ्रमण पर ही हैं दक्षिणामूर्ति। मां के साथ देश के लगभग सभी प्रमुख स्थानों, मंदिरों के दर्शन कर चुके हैं। अम्मा का कहना है कि मेरे बेटे पर मुझे गर्व है, उसने मुझे देश के लगभग सभी मंदिरों के दर्शन कराए। आज के बेटों को भी मेरे बेटे से प्रेरणा लेनी चाहिए। वृद्धावस्था में बेटे माता पिता को वृद्धाश्रम छोड़ देते हैं। ऐसे में मेरे बेटे ने मिसाल पेश की है। कोरोना ने लगाया था यात्रा पर ब्रेक। साल 2018 में दक्षिणामूर्ति मां को लेकर पुराने स्कूटर से निकल पड़े थे। वर्ष 2020 में कोरोना के चलते उन्होंने मैसूर में अपने पैतृक घर पर ही रुकना पड़ा। फिर 15 अगस्त 2022 को उन्होंने पुनः अपनी यात्रा शुरू की। दक्षिणामूर्ति कृष्ण कुमार की मां चौदारथना अम्मा ने बताया है कि तिहत्तर की उम्र में भी वो सुफूर्त हैं। इस कारण यात्रा के दौरान उन्हें कोई दिक्कत नहीं हुई। मां के सपनों के आगे छोड़ दी नौकरी। दक्षिणामूर्ति बंगलुरु की एक मल्टीनेशनल कंपनी में बड़े पद पर थे। साल 2016 से पहले दक्षिणामूर्ति ज्वाइंट फैमिली में रहते थे। उनका 10 लोगों का परिवार था। पिता की मृत्यु के बाद वो अपनी मां के साथ बेंगलुरु आ गए। उनकी मां चौदारथना अम्मा ने घर के चार दीवारी के अलावा बाहर की दुनिया कभी नहीं देखी थी। एक दिन दक्षिणामूर्ति की मां ने बेटे से कहा कि वो भारत भ्रमण करना चाहती हैं, जिसके बाद उन्होंने नौकरी छोड़ दी और मां के सपने को सच करने के लिए निकल पड़े। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई Video की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये Video Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।